हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी लोग? तो आज मैंने बनाया था मटर का घुगनी। मटर का घुगनी मेरा ऑल टाइम फेवरेट है और बंगाल में तो ये हर टाइम हर किसी के घर में बनता है। हर घर का स्वाद बहुत ही टेस्टी और यम्मी होता है। बहुत ही सर इजी है इसे बनाना, मगर जितना इजी है इसे बनाना उतना ही ये टेस्टी लगता है खाने में। और बहुत बार तो ऐसा होता है कि मैं लोकल ट्रेन का जर्नी इसलिए करती हूँ सिर्फ मटर के घुगनी की वजह से, क्योंकि मेरा ये फेवरेट है तो मुझे बहुत ही पसंद है। आप इसको पूड़ी के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, पाव रोटी के साथ खा सकते हैं, राइस के साथ भी खा सकते हैं कि ये बहुत ही टेस्टी और यम्मी होता है। मैंने कैसे बनाया था इसे, तो चलिए आज मैं बताती हूँ कि मैं मटर का घुगनी कैसे बनाती हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर मटर लिया है, वाइट मटर लेना है, जो सूखे हुए मटर होते हैं ये हर दुकान में ईजी मिल जाते हैं। यहाँ पर मैंने मटर लिया है एक कप। मटर को अच्छी तरीके से हमें धो लेना, चुन लेना है। चुनने के बाद अच्छी तरीके से धो लेना है। धोने के बाद हमें इसे भिगो कर रखना है रात भर के लिए। आप चाहो तो छः से सात घंटा भी भिगो कर रख सकते हो, तो अच्छा रहता है कि रात भर अगर आप इसे भिगो कर रखो तो फिर हमको क्या करना है, यहाँ पर इसे बॉईल करना है। तो प्रेशर कुकर में मैंने लिया है पानी और मटर जो हमारा फूल चुका था तो उसको हमने प्रेशर कुकर में डाल दिया है। यहाँ पर मैंने लिया है बेकिंग सोडा, थोड़ा सा हमें डालना है बेकिंग सोडा ताकि हमारा जो मटर है वो अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। और स्वाद के अनुसार मैंने डाला है यहाँ पर नमक। नमक डालकर हम प्रेशर कुकर में इसका दो सीटी लगा लेंगे। दो सीटी के बाद हम इसे रेस्ट के लिए रख देंगे। उसके बाद थोड़ा सा ठंडा हो जाता है तो हम इसको ओपन करेंगे तो मटर हमारा ऑलमोस्ट गल चुका है, अच्छी तरीके से गल चुका है। तो हमें इसी, मैं तो इसी तरीके से गलाती हूँ। आप अगर चाहो कि इसे कम गलाना तो और थोड़ा जल्दी आप एक प्रेशर कुकर में सिर्फ एक ही सीटी डालना तो ठीक रहेगा। और यहाँ पर मैंने लिया है कढ़ाई में थोड़ा सा जीरा। जीरा को हमें धीमा आंच में फ्राई करना है लाल। ये हम मसाला बनाएंगे ये अलग से। इसका जो फ्लेवर होता है ना मटर की घुगनी में, बहुत ही यम्मी और टेस्टी सा आता है। तो जीरा हमारा भून चुका है, हम इसे थाली में डाल देंगे। कढ़ाई में मैंने लिया है सरसों का तेल। सरसों का तेल में मटर का घुगनी का स्वाद बहुत ही अच्छा आता है। और यहाँ पर मैंने डाला है तेजपत्ता और हल्का सा जीरा। जीरा डालने के बाद मैंने यहाँ पर प्याज को अच्छी तरीके से धोकर बारीक काट लिया है और बारीक काटा है टमाटर। एक टमाटर मैंने दिया है और दो छोटे प्याज दिए हैं ताकि और इसको अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे ताकि प्याज और टमाटर हमारा जो वो गल जाए। उसे हमें फ्राई नहीं करना है, उसे धीमा आंच में हमें फ्राई करके गलाना है। उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर मैंने इमाम दस्ता में थोड़ा सा अदरक, मिर्चा, लहसुन लिया है, उसको मैंने कूट कर और इसी प्याज और अदरक के प्याज और टमाटर के साथ हम भून लेंगे ताकि उसका जो स्मेल है वो निकल जाए धीमा आंच में।
स्वाद के अनुसार मैंने वहाँ पर नमक डाला था तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा नमक डालूँगी, ज़्यादा नहीं डालूँगी। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाला है घर के जो बेसिक मसाले होते हैं होते हैं वो, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा जीरा पाउडर थोड़ा थोड़ा ही डालेंगे, क्योंकि इसमें मसाला कम डालकर ही ये अच्छा बनता है। डालकर यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसको थोड़ा सा बॉईल कर लेंगे ताकि प्याज और टमाटर हमारा और अच्छी तरीके से गल जाए। और ट्रेन में तो जो घुगनी मिलता है ना, उसमें तो बिना प्याज और लहसुन के ही वो मिलता है, बहुत बहुत टेस्टी और यम्मी होता है वो। और यहाँ पर मैंने जो जीरा लिया था वो उसको मैंने कूट कर इसमें डाल दिया है और डाल दिया है मटर बॉईल किया हुआ। डालकर हमें धीमे आंच में सिर्फ़ दो से तीन मिनट के लिए बॉईल कर लेंगे ताकि जो हमारा मटर और मसाला एक साथ अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए इस तरीके से। और ट्रेन के घुगनी में टमाटर नहीं दिया जाता है। अगर मैंने यहाँ, मुझे अच्छा लगता है तो मैंने दिया है यहाँ पर। ये देखिए, धीमा धीमा आंच में हम इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे ताकि मटर हमारा अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए। और जब मटर हो जाए ना, तब यहाँ पर हम डालेंगे गरम मसाला। मैंने यहाँ पर शाही मसाला गरम मसाला डाला है। आप चाहो तो गरम मसाला का भी पेस्ट पाउडर घर पर बनाकर डाल सकते हो ऊपर से, जिससे इसका फ्लेवर जो आता है ना, बहुत ही यम्मी और टेस्टी सा आता है। ये देखिए, उसके बाद हम थोड़ा सा चला लेंगे। स्वाद के अनुसार हम डालेंगे थोड़ा सा चीनी। चीनी इसलिए कि हमारा जो घुगनी है अच्छी तरीके से बैलेंस हो जाए। तो बस ये देखिए, चला लेंगे और बनकर रेडी हो गया हमारा स्पेशल वाला घुगनी। बहुत ही टेस्टी और यम्मी बनता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा और आप लोग भी ट्राई करिएगा। आप लोग कैसे बनाते हैं मुझे बताइएगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगता है इस तरीके से बनाना। ये देखिए, अब आप इसमें डालिए मिर्चा, प्याज, धनिया पत्ता। मैंने धनिया पत्ता नहीं डाला है। ट्रेन में तो गाजर भी देते हैं, वो भी डाल सकते हैं। बहुत ही यम्मी लगता है।